नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Bihar में काबा, अगर ये सवाल Bihar के नेताओं से पूछा जाता है तो उनकी तरफ से जवाब आता है कि Bihar में सुशासन के राज बा, Bihar में जनता के राज बा, Bihar में सुशासन और साथ ही साथ अच्छा शिक्षा व्यवस्था बा और अच्छा स्वास्थ्य व्यवस्था बा। लेकिन अगर हम जमीनी हकीकत की बात करें तो क्या वाकई Bihar का जो शिक्षा व्यवस्था है वो ठीक बा? आज आपको बताते हैं Bihar के गया की एक स्कूल, जो स्कूल तीन साल से गड्ढे में डूबा हुआ है। Bihar का जो भविष्य है वो गड्ढे में है। Bihar का शिक्षा व्यवस्था को लेकर आए दिन ऐसी आ जाती है जिसके बाद Bihar की सरकार पर उंगली उठ जाती है और ये जो क्वेश्चन मार्क की साइन है ना, वो मुख्यमंत्री nitish kumar के सिर पर दिखने लगती है। आपको दिखाते हैं तस्वीरों के जरिए, देखिए Bihar के गया का ये स्कूल जो गड्ढे में डूबा हुआ है और इस स्कूल के जो टीचर्स हैं उन्हें Bihar के बच्चों के भविष्य से ज्यादा उनकी सुरक्षा की चिंता है। उनके, उन्हें, उन्हें पढ़ाने से ज्यादा वो सही सलामत घर चले जाए ये चिंता लगी रहती है। आप पहले इस तस्वीर को देखिए। शिक्षा के क्षेत्र में Bihar सरकार की नाकामी को बयां कर रहा ये स्कूल गया जिले के न्यू अबगिला का है। एक सौ छत्तीस बच्चों वाले प्राथमिक विद्यालय न्यू अबगिला की हालत ऐसे हैं कि वहां के शिक्षिकाएं बच्चों को पढ़ाने से ज्यादा उनकी जान की रक्षा करने में जुटी रहती है। थोड़ी सी भी लापरवाही से अनहोनी हो सकती है। उन्होंने बताया कि इसके कारण बच्चों को समय से पहले ही छुट्टी दे दी जाती है। दरअसल इस स्कूल के आगे पांच फीट का गड्ढा खोदकर छोड़ दिया गया है। इस गड्ढे में पिछले तीन साल से पानी भरा हुआ है। उसके कारण मजबूरन बच्चे और शिक्षकों को दूसरे के घरों से होते हुए स्कूल के पिछले दरवाजे से स्कूल आना जाना पड़ता है। आपको बताया कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने जब आ, इस स्कूल के शिक्षकों से बात की तो पता चला पक्ष जिला के शिक्षा पदाधिकारी और जिला अधीक्षक कुछ नहीं कह पाए। वहीं आपको बताएं स्कूल के प्रिंसिपल मनोज राणा ने जब मीडिया कर्मियों से बात किया तो उन्होंने बताया कि स्कूल की बिल्डिंग बनने के दौरान ही इसकी बाउंड्री भी बनानी थी। इसके लिए उन्होंने मनरेगा के प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी से लेकर जिले में लगातार दो वर्षों से आवेदन कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इसका कोई समाधान नहीं हो पा रहा है। उन्होंने बताया कि स्कूल के ठीक सामने गंगा जल आपूर्ति योजना का प्रोजेक्ट चल रहा है। इसके कारण बरसात के अलावा अन्य महीनों में भी यहाँ जल जमाव बना रहता है। इसके कारण बच्चों को खेल का मैदान भी मुहैया नहीं हो पा रहा है। वहीं आपको बताया स्कूल की शिक्षिकाओं में साक्षी सुमन और शारदा सिन्हा बताती हैं कि पानी से भरे इस गड्ढे में केवल बच्चों के गिरने भर का डर नहीं, बल्कि तीन सालों से पनप रही इस गंदगी में बच्चों के बीमार पड़ जाने का भी खतरा बना हुआ है।
इसमें सांप भी घूमते रहते हैं। उन्होंने बताया कि तीन साल से वे इस परेशानियों से जूझ रहे हैं। दूसरे के घरों से होकर उन्हें स्कूल आना पड़ता है। बरसात के दिनों में तो स्कूल तक आना भी मुश्किल हो जाता है। स्कूल की बदहाली की कहानी यहीं खत्म नहीं होती। स्कूल के आगे बीमारी फैलाने वाला झील और सांप बिच्छू के डर के बीच स्कूल में शौचालय की भी समस्या है। छह साल से तैयार स्कूल में शौचालय तो नहीं, लेकिन वो सिर्फ एक केवल नाम के लिए एक शौचालय बना दी गई है। इस स्कूल में आपको बताया कि शौचालय है लेकिन उसमें टंकी नहीं है, इसके कारण उसमें ताला लटका रहता है। अब वहां टंकी बनाने की काम भी शुरू की जा रही है। सीएम nitish kumar, आपको बताएं कि सीएम nitish kumar की भी नजर स्कूल की इस बदहाली पर नहीं पड़ी। एक महीना पहले मुख्यमंत्री nitish kumar खुद इस एक महीने पहले मुख्यमंत्री nitish kumar खुद इस स्कूल के, के ठीक आगे गंगा उद्भव योजना के तहत यहां वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन करने पहुंचे थे। उन्होंने यहां के पूरे प्रोजेक्ट का निरीक्षण किया, लेकिन उनकी नजर स्कूल की समस्याओं पर नहीं पड़ी। सीएम के जाने के बाद भी यहां की समस्याएं जस की तस बनी रही। लापरवाही का आलम केवल यहीं तक नहीं, बल्कि सरकार के नियमों की भी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। स्कूल के सामने ही लोग सिगरेट, गुटखा और नशा करते नजर आते हैं। इसकी दुकानें भी यहाँ बिना किसी रोक टोक की सज रही हैं। कोटपा एक्ट के तहत स्कूल सार्वजनिक स्थलों पर धूम्रपान करना, खुले में तंबाकू आदि बेचना प्रतिबंधित है, लेकिन इस स्कूल के सामने ये सारी चीजें बिक्री होती है। तो देखिए, हमने आपको दिखाया ये स्कूल की लचर व्यवस्था। Bihar का शिक्षा व्यवस्था पर आए दिन सवाल उठते नजर आते हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar Bihar के शिक्षा व्यवस्था को ठीक करने की कवायद में जुटे हुए हैं, लेकिन फिर भी ऐसी कहीं ना कहीं से ऐसी खबर निकलकर सामने आ जाती है जो मुख्यमंत्री nitish kumar के इन सारे बातों पर सवाल खड़ा कर देता है। मुख्यमंत्री nitish kumar कुछ महीने पहले ही इस स्कूल की तरफ गए थे, लेकिन फिर भी उनकी नजर इस स्कूल पर नहीं पहुंच नहीं पड़ी और यही कारण है कि लगभग तीन साल से गया का ये प्राथमिक विद्यालय जो है वो गड्ढे में है। तो चलिए इस खबर में बस इतना ही। और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation.